पहली खबर है, नौवीं से बारहवीं तक के विद्यार्थी प्रतिदिन स्कूल जा रहे हैं नहीं, इसके लिए अब अभिभावकों को शपथ पत्र देना होगा। Bihar Board ने इसे लेकर सभी स्कूलों को सोमवार को शपथ पत्र भेजा। स्कूल अभिभावकों से शपथ पत्र भरवाकर उस शपथ पत्र को वापस Bihar Board को भेजेंगे। शपथ पत्र से अभिभावकों को ये सुनिश्चित करना होगा कि उनके बच्चे हर दिन स्कूल जा रहे हैं या नहीं। Bihar Board ने नौवीं से बारहवीं तक के कक्षा में पिछहत्तर प्रतिशत उपस्थिति अनिवार्य कर दी है। जिन छात्रों की दसवीं व बारहवीं में उपस्थिति पिछहत्तर प्रतिशत नहीं होगी, उन्हें बोर्ड परीक्षा से वंचित होना पड़ सकता है। अभिभावकों को शपथ पत्र भरने के बाद अपना नाम, बच्चों का नाम, मोबाइल नंबर, स्कूल का नाम, कक्षा, हस्ताक्षर के साथ अन्य जानकारी देनी होगी। अगली खबर, Chhapra में एक कैफे संचालक Pushpa Jhukega Nahi साला नाम के सॉफ्टवेयर से ट्रेन और फ्लाइट के अवैध E-Ticket बुक कर रहा था। RPF ने कैफे संचालक को गिरफ्तार किया। इस दलाल बनकर ट्रेन और फ्लाइट्स के अवैध E-Ticket ग्राहकों को महंगे दामों में बेचता था। cyber cafe संचालक गलत तरीके से अवैध सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल कर रेलवे का Ticket बुक करता था। आरोपी तरैया थाना क्षेत्र के देवड़ी से गिरफ्तार किया गया है। अब तक इस सॉफ्टवेयर से उसने लगभग पचास लाख रुपए के Ticket बुक किए गए हैं। इसकी जानकारी RPF इंस्पेक्टर मुकेश कुमार सिंह ने दी है। अगली खबर, Gopalganj जिले में बुधवार से ही हो रही बारिश के कारण शहर के कई इलाकों में जल जमाव की स्थिति हो गई है। सड़कों पर पानी भर जाने से आवागमन में काफी समस्या होने लगी है, लेकिन सबसे अधिक परेशानी सदर अस्पताल के मरीजों, स्वास्थ्यकर्मियों और चिकित्सकों को हो रही है, जो पानी के बीच आने जाने को विवश है। सदर अस्पताल परिसर में बारिश का पानी जमा होने से मरीजों को परेशानी हो रही है, जिसकी वजह से मरीजों में इन्फेक्शन का खतरा मंडरा रहा है। अस्पताल में इमरजेंसी वार्ड में भी बारिश का पानी घुस गया है। अगली खबर है, राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव बुधवार को पटना से दिल्ली के लिए रवाना हो गए। पटना एयरपोर्ट पर उन्होंने राहुल गांधी को लोकसभा सदस्य बहाल होने पर प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कहा, ये न्याय की जीत है। लालू यादव ने एयरपोर्ट के अंदर जाने के लिए व्हील चेयर का इस्तेमाल नहीं किया, वो पैदल ही एयरपोर्ट के अंदर चले गए। समर्थकों का कहना है कि राजद सुप्रीमो अब धीरे धीरे फिट हो रहे हैं। गौरतलब है कि किडनी ट्रांसप्लांट होने के बाद अब धीरे धीरे लालू यादव पॉलिटिकली एक्टिव हो गए हैं। वो ट्वीट के जरिए बीजेपी पर लगातार हमला बोल रहे हैं। इसके साथ ही 2024 में बीजेपी को घेरने के लिए विपक्षी पार्टियों को एक मंच पर लाने के लिए भी काफी प्रयासरत है। अगली खबर है, पटना में बागेश्वर धाम के बाबा पंडित धीरेन्द्र शास्त्री के एक बार फिर एक और बाबा का दिव्य दरबार लगा। पटना के ज्ञान भवन में मंगलवार को पंडोरख धाम के Gurusharan Maharaj का दिव्य दरबार लगा। ये दरबार गुरुवार तक लगेगा। मंगलवार को दरबार में पहुंचते ही Gurusharan Maharaj ने सबसे पहले बजरंग बली की आरती की, इसके बाद अपना आसन ग्रहण किया। इस दरबार में उन्होंने 200 लोगों की पर्चियां निकालने की बात की। साथ ही उन्होंने वहां कहा कि ये पर्चियां उन्होंने कानपुर में लिखी थी। इस दरबार में जाने के लिए निःशुल्क बुकिंग करनी होगी। एक बुकिंग पर एक ही व्यक्ति की एंट्री होगी। पंडोरख सरकार ने सबसे पहले पर्चा होटल मौर्य के जनरल मैनेजर का निकाला।